Hi everyone my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel तो आज की वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं? आज की वीडियो में हम करेंगे क्लास सिक्स की पोएम वोकेशन ठीक है English लिटरेचर की बुक से ली गई हैं। और बहुत ही सिंपल बहुत ही इंटरेस्टिंग बहुत ही मज़ेदार सी ये पोएम है, बड़ी जल्दी से आपको समझ में आएगी। अगले 10-15 मिनटों में आपको ये पोएम अच्छे से क्लीन होने वाली है। तो चलो विदाउट डिले हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। आप सबसे पहले समझ लेते हैं वोकेशन का मतलब क्या होता है। देखो बेटा वोकेशन का मतलब होता है व्यवसाय, है ना? आप क्या काम धंधा करते हो, वो आपका वोकेशन होता है, ठीक है? आप देखो, यहाँ पर से पढ़ते हैं कि when you were younger did you ever wish जब आप छोटे थे, कभी आपने ऐसा इच्छा ज़ाहिर करी <clears throat> that you were someone else आप कुछ और होते लाइक आप अगर मान लीजिए अभी विद्यार्थी हो या आप इंजीनियर हो या आप डॉक्टर हो, कि काश मैं ये की बजाय वो होता तो। ऐसा होता तो अगर मैं ये बन जाता तो ऐसी कुछ इच्छाएँ हैं यहाँ पर इस पोएम में भी that you could you know do something else what was not the part of your daily routine कि काश आप ज़िंदगी में कुछ ऐसा कर रहे होते जो आप अभी कर रहे हो उसकी तरह ना होता, कुछ और ही होते, आप कुछ और ही बन जाते, आपकी डेली रूटीन से कुछ अलग हटके कर रहे होते। So let us read the poem that expresses a similar wish तो यहाँ इस पोएम में एक बच्चा है, ठीक है? <clears throat> और वो बच्चा ना कुछ इसी तरह की विश कर रहा है। कि वो जब एक किसान को देखेगा तो उसे लगता है कि काश मैं किसान बन जाता, एक वॉचमैन को देखता है तो उसको लगता है कि इसकी लाइफ बहुत अच्छी है, काश मैं वॉचमैन बन जाता। एक चूड़ी वाले को देखता है तो उसको लगता है अरे यार इसकी लाइफ तो बहुत ही मज़ेदार है मतलब क्या ज़बरदस्त लाइफ है इसकी, काश मैं चूड़ी वाला होता, ना होता मैं स्टूडेंट, ना मुझे जाना पड़ता रोज़ स्कूल, ना पढ़ना पड़ता, ना होमवर्क करना पड़ता, कितनी मज़े की लाइफ होती मेरी तो। तो ऐसी कुछ इच्छाएँ ज़ाहिर करती हुई ये पोएम है। तो चलो शुरू करते हैं इस पोएम को। When the gong sounds 10 in the morning and I walk to school by our lane. जब होता क्या है तो ये बच्चा कहता है कि जब गोंग का मतलब होता है, चलो मीनिंग लिखते चलो, गोंग का मतलब होता है घंटा, है ना, वो जो बड़ा वाला स्कूल में बजता है ना टन करके, ठीक है, तो उसको बोलते हैं घंटा, गोंग। तो जब क्या होता है कि when the gong sounds ten in the morning, जब गोंग पे दस बजने की घंटा बजता है एक तरीके से, है ना, गोंग साउंड होती है, दस बज गए टन ऐसे आवाज़ आती है मॉर्निंग में। I walk to school by our lane, और मैं कहाँ जाता हूँ, मैं जाता हूँ वॉक करता हुआ पैदल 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 कहाँ जाता हूँ, लेन मतलब होता है सड़क पे अपने स्कूल की तरफ जाता हूँ, है ना, ठीक है। Every day I meet a hawker, और हर रोज़ कौन मुझे मिलता है, हॉकर। हॉकर का मतलब लिखो फेरी वाला। फेरी वाला कौन होता है, जैसे कि आलू ले लो, बैगन ले लो, है ना, जो ठेलों पे अपने सामान बेचते हैं। पर इनको कौन सा मिल रहा है हॉकर, क्राइंग, जो चिल्ला रहा है, बोल रहा है, बैंगल्स टू स्ट्रिप बैंगल्स, चूड़ियाँ, कांच की चूड़ियाँ।
क्रिस्टल क्या होता है? जो कांच होता है ना आर पार जिसके देखा जा सकता है, उसको बोलते हैं ना क्रिस्टल है ये, ठीक है? तो वो कांच की चूड़ियाँ बेच रहा है ये हॉकर। तो होता क्या है कि this is nothing to hurry him on sorry there is nothing to hurry him on उसको तो कोई जल्दी ही नहीं है। अब ये बच्चा ना बड़ा अट्रैक्ट हो जाता है उसकी लाइफ देख के कि वाह यार, मेरे को तो स्कूल जाने की बड़ी जल्दी है। टाइम हो गया, मुझे तो स्कूल पहुँचना है। लेकिन इस हॉकर की लाइफ कितनी अच्छी है, इस चूड़ी वाले की ज़िंदगी कितनी खूब है। और क्या हो रहा है कि इसको ना मतलब कोई जल्दी नहीं है, इसको कहाँ जाना है, कहाँ पहुँचना है। There is no road he must take और ऐसी कोई रोड भी नहीं है कि इसको इसी रोड पर ही जाना है। भाई मुझे तो ज़रूरी है ना कि मेरा स्कूल इस रोड पर है तो मुझे उसी रोड पे जाना है। ये तो बड़े मज़े से कहीं पे भी जा सकता है। No place he must go to ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ इसको जाना ही है, क्योंकि बच्चे को तो प्लेस है, स्कूल जाना ही है। पर ये हॉकर तो बच्चे को लगता है कितना आज़ाद है, इसको तो जहाँ मन करेगा, जिधर मन करेगा, ये उसी गली में जा सकता है। No time when he must come home और इसके लिए तो कोई ऐसा समय भी नहीं है कि आपको इतने ही बजे घर वापस आना है। बच्चों को तो अपने टाइम पर घर पहुँचना ही पहुँचना है, वरना मम्मा डांटेगी। लेकिन क्या है हॉकर की लाइफ कितनी उसको लगता है कितनी इंटरेस्टिंग है कि किसी भी सड़क पे जा सकता है, कहीं पे भी जा सकता है है ना? और इसके लिए कोई टाइम भी ऐसा नहीं है कि बाउंड है कितने बजे ही पहुँचना है। I wish I were a hawker काश मैं भी। आई के साथ विश आ रहा है, इसका मतलब क्या होता है? I wish का मतलब मेरी इच्छा है कि आई वर वर कहाँ क्यों आया यहाँ पे, वॉज़ क्यों नहीं आया? क्योंकि जब आप कोई इच्छा ज़ाहिर करते हो ना कि काश काश का जब सेंस आता है, तब हम आई के साथ वर लगाते हैं। तो बोलता है कि काश मैं एक हॉकर होता spending my days sorry spending my day in the road और मैं अपना दिन कहाँ बिताता भाई? रोड पे बिताता। और क्या चिल्लाता? बैंगल, क्रिस्टल बैंगल्स। और मैं भी क्या चिल्लाता? ऐसे ही चूड़ियाँ, कांच की चूड़ियाँ। तो बच्चे को यहाँ लाइफ उनकी बहुत ही इजी लग रही है, बहुत इंटरेस्टिंग लग रही है, बट क्या सच में ऐसा होता है? सोचो, नहीं, ऐसा नहीं होता। उनकी लाइफ में बहुत सारी डिफ़िकल्टीज होती हैं जो हमें नहीं पता होती। बट चलो आगे देखते हैं, इस पोएम में इसका मज़ा बने रहने देते हैं। When at four in the afternoon, जब शाम को चार बजते हैं, I come back from the school, तो ये बच्चा वापस आता है स्कूल से, बोलता है मैं वापस आता हूँ अपने स्कूल से। I can see, मैं देख सकता हूँ through the gate of that house, मैं उस दरवाजे से, उस घर के एक दरवाजे से एक व्यक्ति को देख सकता हूँ, you know the gardener. वो व्यक्ति कौन है भाई? गार्डनर है, एक माली है, डिगिंग द ग्राउंड, और वो क्या कर रहा है भाई? एक ग्राउंड को डिग कर रहा है ना। ऐसे देखो, ये देखो, है ना, ये देखो, ये ऐसे खोद रहा है इसको, इसके हाथ में स्पेड है, ध्यान से देख लेना, इसके हाथों में ये जो औजार है इसी को स्पेड कहते हैं, अभी पोएम में आएगा आगे वर्ड, ठीक है। तो डिगिंग कर रहा है ग्राउंड में, he does what he likes, वो वो कर रहा है जो वो करना चाहता है, जो उसे पसंद है।
with his spade यानी कि उसके हाथ में जो वो फावड़ा है स्पेड है, उससे वो वो सब कुछ कर पा रहा है जो वो करना चाहता है। ठीक है he soils his clothes with dust और बच्चों के लिए तो बड़े मज़े की बात होती है ना, मिट्टी में कपड़े एकदम हाँ हाँ कितना मज़ा आएगा। हमारे भी कपड़ों पे ऐसे मिट्टी विट्टी लग जाए, मज़े करें, खेलें। तो लग रहा है बच्चे को कि वो क्या कर रहा है सॉइल्स his clothes वो अपने कपड़ों को मिट्टी से गंदा कर रहा है। कौन ये फार्मर है ना? और क्या हो रहा है उससे? वो मिट्टी से गंदा कर रहा है, ये सॉइल्स his clothes वो मिट्टी से गंदा कर रहा है विद डस्ट और डस्ट से मतलब एक तरीके से मटमैला कर रहा है अपने कपड़ों को। Nobody takes him to task what is the meaning of takes him to task मतलब उसको कोई भी जो है वो डांटने वाला नहीं है। वो कुछ भी गंदा कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, अपने पेट से मज़े कर रहा है, बिल्कुल उसको लग रहा है बच्चे को, है ना? उसको कोई डांट भी नहीं रहा है, इसके कपड़े भी मिट्टी से गंदे कर रहा है, फिर भी उसको कोई नहीं डांटने वाला है। If he gets baked in the sun और गेट्स वेट तो भी उसको कोई नहीं डांटने वाला। अगर वो अपने आप को बेक कर लेना सन में, जैसे होता है ना, मम्मी क्या बोलती हैं, गर्मियों के दिन में अगर आप बाहर खेलते हो, बहुत तेज़ धूप है, अंदर आ जाओ, बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, लेकिन ये कह रहा है कि ये जो फार्मर है, क्या मज़े की लाइफ है, ये तो बिल्कुल बेक भी हो जाएगा ना, जैसे आप ओवन में रख देते हो कोई चीज़, कितनी भी गर्मी हो जाए, ये खुद को गीला भी कर लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, है ना, इसको कोई डांटने वाला नहीं है। तो अब बच्चे की नेक्स्ट विश क्या है? I wish I were a gardener तो काश मैं एक गार्डनर होता digging away at the garden और अगर मैं गार्डन होता तो मैं क्या करता? सोचो क्या करेगा कि मैं बगीचे में क्या करता भाई, मैं खुदाई करता, है ना, और with nobody to stop me from digging और मुझे कोई रोकता भी नहीं, है ना। अगर मैं गार्डनर होता तो फिर मेरी भी लाइफ इतनी मज़े की होती, मुझे भी कोई नहीं रोकता डिगिंग करने से। चलो भाई अभी अगले पेज पे देखते हैं फिर हमें क्या सीखने को मिलता है। नेक्स्ट लास्ट पैराग्राफ है ये। Just as it gets dark in the evening, अब जैसे ही क्या होता है, सुबह के टाइम पे उसको क्या बनना था, चूड़ी वाला। शाम के टाइम पे जब वो स्कूल से लौट रहा था क्या बनना था उसको, गार्डनर। अभी रात को देखो उसको क्या बनना है। Just as it gets dark in the evening, जैसे ही क्या होता है रात को, जो ना इवनिंग में डार्कनेस होती है, अंधेरा होता है, and my mother sends me to bed, मेरी मम्मा मुझे बेड पे सोने के लिए भेजती हैं। I can see through my open window, मैं देख सकता हूँ, किसे देख सकता हूँ भाई, अपनी खुली हुई खिड़की से किसको देख सकता हूँ, द वॉचमैन. ठीक है, आपकी बात थर्ड करेक्टर हमारा watchman. Walking up and down, walking up and down मतलब वॉचमैन क्या कर रहा है, कभी ऊपर की तरफ जा रहा है, कभी नीचे की तरफ जा रहा है, किस पे जा रहा है, ऊपर नीचे, द लेन, ठीक है, सड़क पे जा रहा है। और वो लेन कैसी है, the lane is dark and lonely, क्योंकि रात का समय है तो क्या है भाई, ज़्यादा लोग नहीं है इसलिए वो चीज़, वो जगह लोनली है। और डार्क क्यों, क्योंकि रात का समय तो अंधेरा है। The street lamp stands like a giant, और ये जो स्ट्रीट लैम्प है ना, ये वाला एक जाइंट, जाइंट क्या आता है, देखो जाइंट का वर्ड टू वर्ड मतलब तो होता है बहुत विशाल, बहुत बड़ा, you know, और ऐसा कौन होता है, राक्षस। तो कह रहे हैं कि स्ट्रीट लैम्प कैसा दिख रहा है, जैसे कि राक्षस होता है।
ठीक है with one red eye in its head और उसके सर पर एक रेड आई है, वो जो बल्ब जल रहा है ना, उसके लिए बोल रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि तो कोई राक्षस है और उसकी लाल लाल आँखें जल रही हैं। The watchman swings his lantern और जो वॉचमैन है, वो अपनी जो उसके हाथ में लालटेन है, उसको स्विंग करा रहा है हल्का हल्का हिला रहा है and walks with his shadow at his side और क्योंकि जब आप चलते हैं रात को तो चंद्रमा की रोशनी आपकी बॉडी के जब पीछे पड़ती है तो आपकी शेडो बनती है है ना, परछाई बनती है आपकी। तो कह रहे हैं कि ये देखो, ये वॉचमैन जो अपनी परछाई के साथ साथ चल रहा है। And never once goes to bed in his life और बच्चों को क्या लगता है कि इस रात को सोना भी उन्हें सज़ा लगता है। अगर उनको बोला जाए ना रात को सो जाओ जाके तो उन्हें लगता है क्यों कह रहे हैं हमको, ज़बरदस्ती नहीं आ रही है अपने को नींद। तो बच्चे को यहाँ वॉचमैन की लाइफ में क्या मज़े दिख रहे होते हैं कि यार इसको क्या है, he never once goes to bed in his life और उसको रात को सोने भी बेड पर कभी जाना ही नहीं है, उसको तो रोज़ रात को जागने को मिलेगा, है ना। तो यहाँ ही बच्चे को एक ये मज़े भी दिख रहे होते हैं। तो आप बच्चा क्या इच्छा जाहिर करेगा, मज़े लग रहे हैं तो I wish I were a watchman, काश मैं एक वॉचमैन होता। Walking the streets all night, और मैं हर रोज़ रात को स्ट्रीट पर वॉक करता। Chasing the shadows with my lantern, और शेडोज़ को, शेडोज़ मीन्स परछाई को क्या करता, मैं उसका पीछा करता परछाई का, है ना, बस और मज़े करता लैंटर्न के साथ अपनी, है ना, लालटेन जो उनके हाथ में होती है जिसमें रोशनी होती है। तो बस फिनिश हो गई हमारी ये पोएम। अब हम थोड़ा राइटर के बारे में पढ़ लेते हैं, because जो पोइट है ना इस पोएम के, वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं, है ना, रविंद्रनाथ टैगोर जी, इनके बारे में अगर ये पोएम आ रही है तो क्वेश्चन फॉर श्योर आ सकते हैं, ठीक है ना। मस्ट रिकमेंड कि टीचर्स को बनाने भी चाहिए इस पे क्वेश्चन। तो चलो देखते हैं भाई, Rabindranath Tagore was a famous Indian educator and poet. इनका टाइम पीरियड याद कर लेना, 1861 से लेकर 1941 तक, लाइक कब पैदा हुए कब मरे, ठीक है। बहुत ही फेमस जो थे वो इंडियन एजुकेटर और ये पोइट थे। और he wrote and compose the national anthem of two countries, दो कंट्रीज़ का, एक इंडिया का और एक बांग्लादेश का। इन्होंने नेशनल एंथम कंपोज भी किया और उसको लिखा भी, बनाया भी और लिख भी दिया। He started writing poems at the age of eight. उन्होंने आठ साल की उम्र में ही पोएम लिखना स्टार्ट कर दिया था। In 1901 he moved to Shanti Niketan to start a school. और उन्होंने 1901 में वो कहाँ चले गए थे भाई, शांति निकेतन चले गए, वहाँ जाके उन्होंने एक स्कूल प्रारंभ किया, which is now the famous Visva Bharati University. और ये स्कूल जो है अब क्या है, बहुत ही फेमस जो विश्व भारती यूनिवर्सिटी है, वही स्कूल है जो उन्होंने स्टार्ट किया था, ठीक है। He was awarded the Nobel Prize for literature, उनको लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ मिला था for his collection of poems, जो उन्होंने बहुत सारी पोएम्स जिसका कलेक्शन उन्होंने बनाया था, जिसको उन्होंने नाम दिया था गीतांजलि, ठीक है। तो इन 1913 की बात है तब, ठीक है, तो इनको क्या किया था, उस चीज़ के लिए इनको नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था। तो बस फिनिश हो गई हमारी ये पोएम। तो देखो कितना ग्यारह बारह मिनट मुश्किल से लगे और आपका चैप्टर हो गया क्लीन। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, have a nice day.